Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार kaddu के दाल की Recipe को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं ये kaddu की दाल कैसे बनाएंगे। kaddu की दाल बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये फ्रेश कटा हुआ kaddu ले रखा है। kaddu के छिलके हमने पहले से उतार दिए थे और इसे इस तरह से हमने टुकड़ों में काट लिया है। और ये हमने ले रखा है हंड्रेड ग्राम धुली हुई अरहर की दाल। आप यहाँ पर अरहर की दाल की जगह पर चना या मटर की दाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी ये दाल टेस्टी लगती है खाने में। अब इसे हम रखेंगे पकने के लिए। उसके लिए हमने यहाँ पर कुकर लिया है। कुकर में ये दाल बहुत ही आसानी से गल जाती है, इसलिए हम यहाँ पर कुकर का इस्तेमाल करेंगे। हमने इसमें kaddu को ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे धुली हुई अरहर की दाल को। आप यहाँ पर कड़े kaddu का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत करिएगा, फ्रेश kaddu ही लीजिएगा। दाल ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसालों को। हम इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक स्वादानुसार और वन टेबल स्पून जाएगा इसमें हल्दी पाउडर और एक खटाई इसमें हम ऐड करेंगे। खटाई इसमें पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया इसमें टेस्ट आता है। अगर नहीं है तो आप इसके बिना भी इस दाल को बना सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हम यहाँ पर दो ग्लास ऐड करेंगे। पानी की मात्रा को अपने अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसी पतली और गाढ़ी दाल आप चाहते हो। पानी ऐड करने के बाद सारे मसालों को हम अच्छे से मिला देंगे चलाते हुए। अब इसे हम रख देंगे तीन सीटी आने तक पकने के लिए। तीन सीटी आने तक इसे हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे। उसके बाद फिर इसे हम लो फ्लेम पर पकाएंगे लगभग पाँच मिनट तक। अब इसे हम रख देते हैं पकने के लिए गैस पर। और ये लीजिए, दाल हमारी अच्छे से पक के तैयार हो गई है। कुकर भी ठंडा हो गया है। ढक्कन को खोलकर हम दाल को चेक कर लेंगे। दाल हमारी अच्छे से गल गई है। इसे हम कलछुल से चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे। इसे मिलाने के बाद इसे और super टेस्टी बनाने के लिए हम देंगे इसे एक तड़का। तो उसके लिए हमने यहाँ पर तड़का पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें ऐड कर देंगे थ्री टेबल स्पून के लगभग सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पर इसे देसी घी में भी तड़का दे सकते हैं, पर सरसों के तेल में तड़का देने से दाल बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम तेल को गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। वन टेबल स्पून काली सरसों ऐड कर देंगे। सरसों ऐड करने के बाद इसे हम चटकने देंगे। जब सरसों अच्छे से हो जाएगी तब हम इसमें ऐड करेंगे रफली चॉप की हुई दो हरी मिर्च और कुछ लहसुन की कलियाँ। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून हींग। हींग से बहुत बढ़िया इसमें टेस्ट आता है। हींग ऐड करने के बाद दो रफली चॉप की हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है टेस्ट के अकॉर्डिंग।
अब इसमें हम ऐड कर देंगे कुछ करी पत्ते। अगर आपके पास करी पत्ता हो तो ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। और ये तड़का हमारा रेडी हो चुका है। अब इसे हम ऐड कर देंगे दाल में। दाल में डालने के बाद इसे हम चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे और ये हमारी kaddu की दाल बनके तैयार हो चुकी है। इसे कुछ जगह पर kaddukaLagdava भी बोलते हैं। आप यहाँ क्या बोलते हैं ये आप मेरे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। kaddu की दाल हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे इस छोटी बाल्टी में। इससे पहले मैं आपके साथ लौकी के लगदावा की Recipe को शेयर कर चुकी हूँ, उसे आप लोगों ने बहुत पसंद किया था। लौकी की दाल का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और ये हमारी kaddu की दाल बन के तैयार है। आप इसे प्लेन राइस के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। गर्मा गर्म चावल के साथ में ये दाल बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करिएगा। इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए Bell icon को भी प्रेस करिएगा और साथ ही अपने एक्सपीरियंस नीचे हमारे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.